नमस्कार, मैं एडवोकेट प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने YouTube channel RC LLB में। साथियों, हमेशा लोगों को कोई ऐसी ज़रूरत आन पड़ती है या सामान्य तौर पर एक दूसरे को किसी न किसी कार्य के लिए पैसों की ज़रूरत पड़ने पर रुपए उधार दे दिए जाते हैं और इस प्रकार से लोगों की ज़रूरतें पूरी होती हैं और पैसे का लेन देन होता रहता है और इसके साथ ही व्यक्ति अपने कार्य को पूरा करके तय समय पर रुपए वापस कर देता है। तो दोस्तों, यह तो सामान्य प्रक्रिया हो गई, लेकिन यदि इस प्रकार से लेन देन होता रहे तो ठीक है, लेकिन परेशानी जब आती है जब कोई व्यक्ति जिसे आपने पैसे उधार में दिए हैं वह आपके रुपए वापस नहीं देता है और आपके हर संभव प्रयास करने के बाद भी वह व्यक्ति आपके पैसे वापस नहीं लौटाता है, तो ऐसी स्थिति में उस व्यक्ति के खिलाफ क्या कार्रवाई कर सकते हैं या आपको क्या करना चाहिए, आज की वीडियो में इसे विस्तार से समझने वाले हैं। साथियों, सबसे पहले यह जानना जरूरी है कि इस प्रकार के मामले में जब आपके द्वारा दिए गए पैसे कोई वापस नहीं करता है तो इस स्थिति में उस पर कोई भी एफआईआर संभव नहीं है, क्योंकि यह जो है एक नागरिक मामला बन जाता है। लेकिन साथियों, कुछ परिस्थितियाँ यानी कि कुछ स्थितियाँ ऐसी हैं जिन पर एफआईआर होने के साथ उस व्यक्ति पर कार्रवाई भी करवाई जा सकती है, यानी हो सकती है, जिसको आपने पैसे दिए हैं। जैसे कि यदि आपने किसी व्यक्ति को पैसे दिए हैं जिसने आपको कोई उसके बदले में आपको कोई आश्वासन दिया हो कि आपकी किसी विभाग में या कोई भी कंपनी है उसमें अपने संबंधों का उपयोग करके आपकी किसी न किसी कंपनी में नौकरी लगवा देगा, तो यदि ऐसा कोई मामला होता है, ऐसा कोई आश्वासन दिया गया है, तो उसमें भारतीय दंड संहिता की धारा 420 के तहत जो भारतीय न्याय संहिता की धारा तीन सौ उनतीस है उसके प्रावधानों के अंतर्गत धोखाधड़ी का अपराध होगा और ऐसे में उस व्यक्ति पर इसके अंतर्गत जो है एफआईआर दर्ज करवाई जा सकती है। देखिए साथियों, यह उदाहरण बताया है, यानी कि इस प्रकार का कोई भी मामला हो सकता है जिसमें कोई व्यक्ति धोखाधड़ी के माध्यम से आपका पैसा हड़पना चाहता है या इस प्रकार का कृत्य करता है, तो ऐसे में कार्रवाई कराई जा सकती है उस व्यक्ति के विरुद्ध। साथियों, एक कंडीशन और भी हो सकती है, जैसे उदाहरण के तौर पर लेते हैं, मानकर चलते हैं कि आप कहीं किसी सफ़र या, या तीर्थ यात्रा पर गए हुए हैं और उस बीच आपने रुककर अपना पैसा और सामान इत्यादि या किसी भी मंदिर के दर्शन करने से पूर्व अपना सुरक्षित सामान और पैसा ऐसे सुरक्षित अभिरक्षा को दे दिया है, जिसका अर्थ है कि ऐसी जगह रख दिया है जहां आपके पैसे, सामान इत्यादि की सुरक्षा के लिए वह जगह निश्चित हो। और आप जब दर्शन करके वापस आते हैं या फिर घूम फिर कर आप वापस आते हैं और आप अपने पैसे सामान को वापस मांगते हैं, तो ऐसा करने पर वह आपके पैसे सामान को वापस करने से इनकार कर देता है इत्यादि, मना कर देता है और आपके पैसे या सामान का उपयोग जो है वो अन्य कार्यों में करता है, अपना या अपने पास रख लेता है तो ऐसी दशा में आपराधिक विश्वास उल्लंघन सीवीटी है तो इसमें आईपीसी सेक्शन 420 जो अब भारतीय न्याय संहिता की धारा तीन सौ उनतालीस है, इसके अंतर्गत एफआईआर दर्ज कराई जा सकती है। तो इस प्रकार किसी के खिलाफ कार्रवाई कराई जा सकती है यदि किसी व्यक्ति ने आपको आश्वासन दिया है या इस प्रकार के किसी भी मामले में एफआईआर दर्ज कराकर उस पर कार्रवाई करा कराई जा सकती है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा।